Hello and welcome to my YouTube channel. Guys, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है डार्क रूम। तो दोस्तों, इस वीडियो लेक्चर में हम क्या पढ़ेंगे, एक तो हम डार्क रूम डिस्कस करेंगे और इसके साथ जो भी एसेंशियल रिक्वायरमेंट होती हैं वो हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। सबसे पहला पॉइंट आपको यहाँ पे याद रखना है कि जो डार्क रूम है it is basically a conventional radiography concept. जब तक डीआर और सीआर इन्वेंट नहीं हुए तब तक हमारी रेडियोलॉजी में क्या चल रहा था, डार्क रूम ही, ठीक है। हाँ, तो दोस्तों चलिए डिस्कस करते हैं आज का topic. When an X-ray film is exposed, an invisible image is formed on the film called as latent image. तो जब जब एक एक्सरे फिल्म एक्सपोज की जाती है तो क्या होता है कि उस फिल्म पे क्या बन जाता है, एक इनविजिबल लेटेंट इमेज बन जाती है, या एक इनविजिबल इमेज बनती है जिसे हम क्या बोलते हैं, लेटेंट इमेज, ठीक है। अब ये लेटेंट इमेज क्या होती है, इनविजिबल होती है, हम इसको देख नहीं सकते हैं, ठीक है। हाँ, तो इस इनविजिबल इमेज को विजिबल इमेज में कन्वर्ट करना, विजिबल रेडियोग्राफ में कन्वर्ट करना, तो इसके लिए हमें क्या चाहिए, हमें इस फिल्म की प्रोसेसिंग करनी पड़ती है, ठीक है। तो जब हम इस फिल्म की प्रोसेसिंग करते हैं तब हमें एक विजिबल रेडियोग्राफ मिलता है, ठीक है। अब ये जो फिल्म प्रोसेसिंग की जाती है ये एक रूम में की जाती है जिसमें हम कंप्लीटली डार्कनेस मेंटेन करते हैं, ठीक है। उस रूम को या उस प्लेस को हम बोलते हैं डार्क रूम, ठीक है। हाँ, देखिए यहां पे भी मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा। फॉर एग्जांपल एक्सरेज पेशेंट पे पड़े तो एक्सरेज क्या करता है, एक्सरेज पेशेंट के लीनियर एटेन्यूएशन कोएफिशिएंट्स को एक्सपोज करके ट्रांसमिटेड रेडिएशन यहां से मिलती है हमें, ठीक है। तो उस ट्रांसमिटेड रेडिएशन में पेशेंट की इंफॉर्मेशन होती है। अब जब ये ट्रांसमिटेड रेडिएशन फिल्म पे पड़ता है तो फिल्म पे एक इनविजिबल इमेज बन जाती है जिसे हम क्या बोलते हैं, जिसे हम बोलते हैं लेटेंट इमेज। लेकिन ये तो इनविजिबल होती है। तो इसी इनविजिबल इमेज को या लेटेंट इमेज को विजिबल इमेज बनाना, इसके लिए हमें इस फिल्म की प्रोसेसिंग करनी पड़ती है। हाँ, तो ये प्रोसेसिंग हम कहां पे करते हैं, एक रूम या एक प्लेस पे करते हैं। That place is completely deprived of light, जिसमें हम कंप्लीट डार्कनेस मेंटेन करते हैं या जिसको डिप्राइव किया जाता है लाइट से, उस प्लेस या रूम को हम बोलते हैं डार्क रूम। हाँ, तो अगर हम बोलेंगे simple, in simple terms, what is dark room? Dark room is simply a film processing room. ये एक ऐसा रूम होता है जहां पे हम फिल्म की प्रोसेसिंग करते हैं, ठीक है।
हाँ, तो यह भी मैंने बताया कि जो डार्क रूम होता है वहां पे कंप्लीट डार्कनेस मेंटेन की जाती है ताकि जो एक्सटर्नल लाइट है वो अंदर ना आए, ठीक है। हाँ, so we can say that this dark room it is a light proof room, it is a light proof room, ठीक है। अब ये जो यहां पे डार्कनेस मेंटेन की जाती है तो ये क्यों की जाती है, इसके लिए रीजन है। जो मैनुअल फिल्म हम डार्क रूम प्रोसीजर में यूज करते हैं ना, वो एक्सटर्नल लाइट से एक्सपोज हो सकती है, तो उस एक्सपोजर की वजह से क्या हो सकता है, उसमें फॉग डेवलप होगा या हम सिंपली बोलेंगे नॉइज डेवलप होगा, तो फॉग डेवलप होगा तो उस इमेज पे नॉइज आएगा। And we can simply say that कि वो जो हमारा रेडियोग्राफ है उसकी इमेज क्वालिटी अच्छी नहीं आएगी, ठीक है। तभी हम यहां पे लाइट को एंटर करने नहीं देते हैं, ठीक है। हाँ, या यहां पे हम कंप्लीट डार्कनेस मेंटेन करते हैं। हाँ, अब देखिए दोस्तों, ये जो हमारा डार्क रूम है ना, ये कहां पे होना चाहिए, इसकी लोकेशन क्या होनी चाहिए। जो हमारा डार्क रूम होता है it is located adjacent to X-ray room by means of pass box to pass exposed and unexposed cassettes. ये एक्सरे रूम के एडजेसेंट में होता है और इनके बीच में क्या लगा होता है, पास बॉक्स लगा होता है, ठीक है, जिस, जिसको हम किस लिए रखते हैं, एक्सपोज्ड और अनएक्सपोज्ड कैसेट्स को ट्रांसफर करना, पास करना, ठीक है। This is it is location. हाँ, अब जो एक्सरे रूम है, एक्सरे रूम और जो ये डार्क रूम है उसके दरमियान जो वॉल है उस वॉल में क्या होना चाहिए, it should have 1.6 mm lead. क्यों? क्योंकि ये जो मैनुअल फिल्म है ना, ये एक्सरे से भी एक्सपोज हो सकती है, ठीक है। यहां पे इस रूम में फिल्म्स होगी तो वो फिल्म्स इन एक्सरे से भी एक्सपोज हो सकते हैं। तो जो वॉल्स कहां पे होंगे, adjacent to this radiographic room और x-ray room, they should have 1.6 mm lead and remember this point, ठीक है। हाँ, तो दोस्तों अब देख, देखेंगे हम बिल्डिंग एसेंशियल्स, क्या क्या बिल्डिंग एसेंशियल्स होनी चाहिए हमारे डार्क रूम में। सबसे पहले हम वॉल्स देखेंगे। First of all, the walls should be light in color, they should not be painted black. ये लाइट इन कलर होनी चाहिए, ब्लैक नहीं होनी चाहिए, ठीक है। दूसरा पॉइंट याद रखना है वॉल्स में कि they should be easy to wipe out and clean, इनको साफ करने में आसानी होनी चाहिए, ठीक है।
हाँ, ये आसान होने चाहिए साफ करना। हाँ, और अब जो हमारी वॉल्स होते हैं डार्क रूम के, they should be made of chemical resistant materials. ये किन की बनी होनी चाहिए? उन मटेरियल्स की जो कि केमिकल रेजिस्टेंट्स होते हैं, ठीक है। क्योंकि यहां पे हम, जो हम यहां पे डेवलपर सॉल्यूशन एटसेट्रा यूज करते हैं उसमें केमिकल्स होते हैं, तो ये जो वॉल होनी चाहिए it should be made of chemical resistant materials. तो चलिए दोस्तों अब हम फ्लोर देखते हैं, फ्लोर कैसा होना चाहिए। The floor should be also chemical resistant. Floor भी उन मटेरियल्स का बना होना चाहिए जो कि केमिकल रेजिस्टेंट हो गए, एंड स्टैन प्रूफ, वो स्टैन प्रूफ भी होने चाहिए। यहां पर हम यूजुअली फ्लोर के लिए एस्फाल्ट और पोर्सिलेन टाइल्स यूज करते हैं, ठीक है। हाँ, चलिए दोस्तों अब हम इसका एंट्रेंस देखेंगे कि एंट्रेंस कैसा होना चाहिए। अगर हम डार्क रूम की बात करेंगे तो जो इसका एंट्रेंस है ना, एंट्रेंस एक स्मॉल हॉल होना चाहिए जिसमें दो इलेक्ट्रिकली इंटरलॉक्ड डोर्स होने चाहिए, ठीक है। For example this is the dark room, ठीक है। तो ये जो डार्क रूम है, एंट्रेंस के लिए क्या होना चाहिए? एक स्मॉल हॉल होना चाहिए और उस स्मॉल हॉल में दो क्या होने चाहिए? इंटरलॉक्ड डोर्स होने चाहिए ताकि लाइट बिल्कुल भी इस रूम में एंटर ना हो, ठीक है। हाँ, अगर हम मॉडर्न टाइम्स की बात करेंगे, preferred modern type of entrance कौन है? Revolving door. जो प्रेफर्ड टाइप ऑफ डोर है वो कौन सा होना चाहिए? रिवॉल्विंग। यहां पे मैंने दिखाया है रिवॉल्विंग होना चाहिए, ये वॉल है, ये रिवॉल्विंग डोर हो है, ठीक है, ये रिवॉल्विंग होना चाहिए। So revolving door is the preferred modern type of entrance, ठीक है। हाँ, चलिए दोस्तों अब हम डिस्कस करेंगे size of the dark room, इसका साइज क्या होना चाहिए, ठीक है। अगर हम साइज की बात करेंगे, जो हमारा डार्क रूम होता है, it is size varies with size of department. ये साइज डिपार्टमेंट के साइज पे डिपेंड करता है कि डिपार्टमेंट कितना बड़ा होता है, उसी पे डार्क रूम साइज भी डिपेंड करता है, ठीक है। लेकिन अगर हम जनरली देखेंगे, जनरली इसके जो डायमेंशंस होने चाहिए ना, वो 10 into ten into ten cubic feet होने चाहिए, ठीक है। यानी अगर हम for example this is dark room, इसकी लेंथ 10 फीट होनी चाहिए, इसकी विड्थ 10 फीट होनी चाहिए, और अगर फिर, फिर हम हाइट भी लेंगे तो वो जो हाइट है वो भी 10 फीट होनी चाहिए, ठीक है।
This is size, this is also very important कि इसका साइज जनरली कितना होना चाहिए, 10 इंटू 10 इंटू 10 क्यूबिक फीट, ठीक है। हाँ, इसके बाद हम देखेंगे इस डार्क रूम की वेंटिलेशन क्या होनी चाहिए। देखिए जो हमारा डार्क रूम होता है ना, इसमें विंडोज अवॉइड करनी है, Windows should be avoided completely, ठीक है। हाँ, तो फिर वेंटिलेशन के लिए हम क्या कर सकते हैं, वेंटिलेशन के लिए आप एग्जॉस्ट फैन लगा सकते हैं, एग्जॉस्ट फैन लगा सकते हैं। लेकिन अगर हम प्रेफर्ड चॉइस देखेंगे, आइडियल चॉइस देखेंगे वेंटिलेशन के लिए, ठीक है, फ्रेश एयर सप्लाई के लिए, it should be an air conditioner, ये एयर कंडीशनर होना चाहिए, ठीक है, ताकि जो वहां पे स्टाफ है वो अच्छे से काम कर पाए, उनको सेटिस्फैक्शन मिल जाए, ठीक है। हाँ चलिए दोस्तों, इसके बाद हम देखेंगे इल्यूमिनेशन, कि हम, अ, जब हम इस रूम को कंप्लीट डार्कनेस करते हैं तो फिर हम काम कैसे करेंगे। यहां पे लाइट होनी चाहिए ना कुछ, हाँ बिल्कुल, यहां पे हम आर्टिफिशियल लाइट का यूज करते हैं। क्या करते हैं, आर्टिफिशियल लाइट का यूज करते हैं, हाँ, जिसको हम बोलते हैं safe light. So this dark room is illuminated by safe light which will not fog films. हाँ, हम यहां पे सेफ लाइट का यूज करते हैं जो कि, अ, हमारी, अ, एक्सरे फिल्म को फॉग नहीं करता है, ठीक है। हाँ, इमेज नॉइज क्रिएट नहीं करता है उस पे। यूजुअली क्या करते हैं हम, रेड लैंप्स का यूज करते हैं जिनका पावर 15 वाट होना चाहिए। कितना, 15 वाट, ठीक है। तो ये पॉइंट भी आपको जरूरी याद ल-, रखना है कि यहां पे हम सेफ लाइट के लिए कौन से लैंप्स यूज करते हैं, रे-, रेड लैंप्स यूज करते हैं जिनका पावर कितना होता है, 15 वाट्स। यस, हाँ। अब अगर हम बात करेंगे वर्किंग डिस्टेंस की, जो वर्किंग डिस्टेंस होनी चाहिए ना सेफ लाइट और फिल्म की, या और you can say working bench जहां पे आप काम करते हो और सेफ लाइट के दरमियान कितनी डिस्टेंस होनी चाहिए, it should be greater और इक्वल टू 1.2 मीटर्स, ठीक है, या 1.2 मीटर्स होनी चाहिए मिनिमम, या इससे ज्यादा होनी चाहिए, इससे कम वर्किंग डिस्टेंस नहीं होनी चाहिए फिल्म और किसके दरमियान, सेफ लाइट के दरमियान, ठीक है। हाँ, तो एक और पॉइंट आपको याद रखना है कि इस सेफ लाइट की इफेक्टिवनेस के लिए आपको क्या करना है, you, you have to check it periodically, इसको रेगुलर इंटरवल्स पे चेक करना है कि ये जो, अ, सेफ लाइट है ये ठीक है कि नहीं है, ठीक है। I hope कि डार्क रूम का जो ये पहला पार्ट था ये आपको अच्छे से समझ आया होगा। इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में हम इसका दूसरा पार्ट डिस्कस करेंगे, that is apparatus used and the process, process में क्या होता है, ठीक है।